नमस्कार दोस्तों, ऑल इंडिया जॉब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे UP police constable recruitment 2023 के बारे में। जी हां दोस्तों, UP Police Constable के बावन हजार प्लस पदों पर निकाली गई लेटेस्ट वैकेंसीज की अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो यूपी पुलिस की तरफ से आपको बम्पर भर्तियां देखने को मिलेंगी, जिनके लिए आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि यहाँ पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एंड आपको यहाँ पर पर मंथ पे स्केल कितना प्रोवाइड किया जाएगा। इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही में दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही में इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इजीली चेक कर सकते हैं, मैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, Uttar Pradesh police recruitment and promotion board की तरफ से आपकी इन वैकेंसीज को यहाँ पर रखा जाएगा। एंड पोस्ट नेम के बारे में बात करें तो UP police constable and PAC और फायरमैन के पद पर आपको ये वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करें तो बावन हजार छह सौ निन्यानवे पदों पर आपको काफी अच्छा खासा नंबर ऑफ वैकेंसीज देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों, यहां पर आपका जो नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा ये सितंबर 2023 में रिलीज किया जाएगा। मतलब कि दोस्तों जुलाई 2023 में ये नोटिफिकेशन रिलीज किया जाना था, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश जो है इस नोटिफिकेशन को डिले कर दिया गया है और अब जो है सितंबर 2023 में आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है ये अक्टूबर 2023 से स्टार्ट होंगे और नवंबर 2023 आप सभी के लिए लास्ट डेट रखी जाएगी। एज लिमिट आपके यहाँ पर अठारह से तेईस साल रखी जाएगी। बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट को सात सौ रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करवानी होगी। एससी एसटी कैंडिडेट को तीन सौ रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करवानी होगी। आप debit card, credit card, net banking, UPI, cash card और वॉलेट का इस्तेमाल करके अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस को जमा कर सकते हैं। एज लिमिट के बारे में बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए अठारह से तेईस साल एज लिमिट रखी जाएगी। ओबीसी के लिए अठारह से छब्बीस साल एज लिमिट आपकी यहाँ पर रखी जाएगी। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए अठारह से अट्ठाईस साल और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर अठारह से छब्बीस साल एज लिमिट देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों एससी एसटी कैंडिडेट को पांच साल की एंड ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल की गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार एज में छूट भी प्रोवाइड की जाएगी। एंड यहां पर बात करते हैं दोस्तों एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन के बारे में, तो देखिए जो भी कैंडिडेट अपना बारहवीं क्लास पास कर चुका है, चाहे उन्होंने किसी भी बोर्ड, किसी भी यूनिवर्सिटी या फिर किसी भी इंस्टीट्यूट से अपनी क्वालिफिकेशन को कंप्लीट किया है, तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करें तो देखिए यहां से आप पोस्ट वाइज वैकेंसी चेक कर पाएंगे कि कांस्टेबल सिविल के लिए इकतालीस हजार आठ सौ ग्यारह वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। पीएससी के लिए आठ हजार पांच सौ वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स के लिए एक हजार तीन सौ इकतालीस वैकेंसीज रखी जाएंगी एंड दोस्तों फायरमैन के लिए एक हजार सात वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी। टोटल बावन हजार छह सौ निन्यानवे पदों पर आपको ये वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। अप्रोक्स तेरह हजार तिरपन हजार पदों पर आपको ये वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, जिनके लिए आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर भी आप जो है वैकेंसी चेक कर सकते हैं कि कितनी वैकेंसीज यहाँ पर रखी जाएंगी और जो एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की उम्मीद लगाई जा रही है कि मतलब कि लगभग पच्चीस लाख लोग जो है इस भर्ती के लिए अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने वाले हैं। यहाँ पर आप पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं कि जो पच्चीस लाख आवेदन आने की उम्मीद यहाँ पर लगाई जा रही है एंड वैकेंसीज भी आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं UP Police Constable के लिए, तो देखिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, इसके बाद में आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट रहेगा, then आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, इसके बाद में आपका मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। सो ये आपके कुछ स्टेप रहेंगे जिनके आधार पर आपको फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर मिलने वाला है। एंड इसी के साथ में फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट के बारे में, तो देखिए यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट के लिए या फिर जनरल ओबीसी और एससी कैंडिडेट की मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मिनिमम हाइट रखी जाएगी, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट रहेगी। चेस्ट यहाँ पर उन्यासी सेंटीमीटर लिया जाएगा मिनिमम चेस्ट और पांच सेंटीमीटर का फुलाव आपके चेस्ट में होना चाहिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए चालीस किलोग्राम वेट होना बेहद जरूरी है। एसटी कैंडिडेट के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की हाइट ली जाएगी और एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट से हाइट ली जाएगी। सतहत्तर सेंटीमीटर आपको जो है मिनिमम चेस्ट होना चाहिए और पांच सेंटीमीटर का फुलाव आपके होना चाहिए। साथ ही में चालीस किलोग्राम फीमेल कैंडिडेट का वेट होना बेहद जरूरी है। वहीं मेल कैंडिडेट को जो है यहाँ पर चार पॉइंट आठ किलोमीटर की दौड़ कंप्लीट करनी होगी पच्चीस मिनट में और फीमेल कैंडिडेट को दो पॉइंट चार किलोमीटर की दौड़ कंप्लीट करनी होगी चौदह मिनट में। बात करते हैं दोस्तों how to apply के बारे में कि किस तरीके से आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ स्टेप प्रोवाइड किए गए हैं, आप इन स्टेप्स को फॉलो करके इजीली अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो अगर आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट वीडियो के लिए मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो लेकर के आ जाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटी के बटन को जरूर दबा लेना है ताकि जब भी मैं आपके लिए वो वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात करते हैं दोस्तों UP Police Constable के लिए जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करेंगे तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर जरूरत पड़ने वाली है। सो आप अपने ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स एकदम से तैयार रखिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको जो है आधार कार्ड की जरूरत पड़ने वाली है, आपके पास में मोबाइल नंबर होना चाहिए, साथ ही में दसवीं और बारहवीं के मार्कशीट की आपको जरूरत पड़ने वाली है, domicile certificate, category category certificate और इनकम प्रूफ सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर देना होगा। अगर आपके पास में ये डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करें कि यूपी पुलिस के लिए आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, तो देखिए जनरल साइंस से आपके अड़तीस क्वेश्चन छिहत्तर नंबर के पूछे जाएंगे, जनरल हिंदी से आपके सैंतीस क्वेश्चन चौहत्तर नंबर के पूछे जाएंगे, numerical and mental ability test आपके जो है अड़तीस क्वेश्चन छिहत्तर नंबर के रहने वाले हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आपसे जो है रीजनिंग के सैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चौहत्तर नंबर का आपका जो है रीजनिंग आपसे आपसे पूछा जाएगा। टोटल एक सौ क्वेश्चन रहेंगे, 300 नंबर का आपका ये पेपर होने वाला है। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस भर्ती से संबंधित सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिल गई होगी। वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और घंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलता अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।